नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं पवन और आपका स्वागत है आपके अपने channel Pavan group of agriculture में। किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि गर्मी की जुताई हमें क्यों करनी चाहिए, गर्मी की जुताई करने से फ़ायदे क्या होते हैं और गर्मी की जुताई करने का सही तरीका क्या है। तो पूरी जानकारी देंगे किसान भाइयों, वीडियो को पूरा देखें। किसान भाई खेत की जुताई का काम अक्सर बुआई के समय करते हैं, जबकि फसलों में लगने वाले कीट व्याधियों की रोकथाम की दृष्टि से बुआई के समय की गई जुताई से ज़्यादा लाभ गर्मी में गहरी जुताई करके खेत खाली छोड़ने से मिलता है। गर्मी में गहरी जुताई करने से भूमि का तापमान बढ़ जाता है, इससे कीटों के अंडे और प्यूपा लार्वा खत्म हो जाते हैं। फसल की अच्छी उपज के लिए रबी की फसल कटाई के तुरंत बाद गहरी जुताई कर ग्रीष्म ऋतु में खेत को खाली रखना बहुत ही लाभदायक रहता है, क्योंकि कीटों के अंडे, प्यूपा और लार्वा खत्म होने से खरीफ के मौसम में धान, बाजरा, दलहन और सब्जियों में लगने वाले कीट रोग का प्रकोप कम होता है। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं कि गर्मी की जुताई करने से हमें क्या लाभ होता है। तो किसान भाइयों, गर्मी की जुताई से सूर्य की तेज किरणें भूमि के अंदर प्रवेश कर जाती हैं, जिससे भूमिगत कीड़े, अंडे, शंकु, वयस्क, प्यूपा सब नष्ट हो जाते हैं। खेत की मिट्टी में ढेले बन जाने से जो वर्षा का जल होता है, सूखने की क्षमता उसमें बढ़ जाती है। इससे खेतों में ज़्यादा समय तक नमी बनी रहती है। किसान भाइयों, गर्मी की जुताई से गोबर की खाद व खेत में उपलब्ध अन्य कार्बनिक पदार्थ भूमि में भली भांति मिल जाते हैं। इससे पोषक तत्व शीघ्र ही फसलों को उपलब्ध हो जाता है। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं कि गर्मी की जुताई हमें कैसे करनी चाहिए। किसानों को गर्मी की जुताई 20 से 30 सेंटीमीटर गहराई तक किसी भी मिट्टी पलटने वाले हल से करनी चाहिए। यदि खेत का ढलान पूरब से पश्चिम की तरफ हो तो जुताई उत्तर से दक्षिण की ओर यानी ढलान को काटते हुए करनी चाहिए। ट्रैक्टर से चलने वाले तवेदार मोड बोल्ड हल भी गर्मी की जुताई के लिए उपयुक्त होते हैं।